नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी, मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। तो चलिए आज फिर कर लेते हैं बहुत सारी काम की बातें। आपका भी मन करता है कि आप छत पर बागवानी करें, लेकिन बिल्कुल तजर्बा नहीं है और आप आपको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, तो फिर चलिए मैं आपकी हेल्प करती हूँ और मैं बताती हूँ कि यदि आप गार्डन की शुरुआत कर रहे हैं या कि यूँ कहूँ कि आप अपने गार्डन का डिज़ाइन करना चाहते हैं, तो किन किन खास बातों का ध्यान रखना है। इनमें पहले नंबर पर बात आती है, वो है कि छत पर कितना कितना वज़न रखें, क्यारी बनाएं या कंटेनर गार्डनिंग करें, ग्रो बैग लें। बहुत सारे ऑप्शन हैं आजकल और हर व्यक्ति अपनी पसंद और अपनी सुविधा के हिसाब से चूज़ करता है। लेकिन मैं आपको राय दूंगी कि आप बागवानी शुरू करने से पहले एक इंजीनियर से ज़रूर राय लें, क्योंकि आजकल देखिए हम फ्रूट प्लांट भी छत पे लगाते हैं, बड़े-बड़े कंटेनर में लगाते हैं और जाने अनजाने ऐसा ना हो कि हमारी छत उतना वेट न ले सके और हम गलत जगह पर एक ही जगह पर बड़े-बड़े कई कंटेनर रखते हैं और वो पंच लोड पूरा आ जाए। तो आप किसी भी स्ट्रक्चरल इंजीनियर से बात करें और उससे पूछें कि हम छत को किस तरह से डिज़ाइन करें, कहाँ पर वेट ज़्यादा रखें और कहाँ पर कम, या कि छत पर पूरा स्प्रेड करके रखें। इंजीनियर से बेहतर आपको कोई नहीं बता पाएगा और ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, इसे आप ज़रूर फॉलो करें। नंबर दो पर जो बात आती है, जो, जो हमें जानकारी या हम कहें जो हमें विशेष ध्यान रखना है, वो बात है सनलाइट कंडीशन। आप सुबह से उठ के देखें कि जब सूर्य उदय होता है तो सुबह की धूप छत के किस कोने में आती है, शाम की धूप किस कोने में आती है, क्या पूरी छत पर सनलाइट आती है। आपको पूरा पूरा ना अध्ययन करना होगा, पूरा नोटिस करना होगा पूरे दिन की धूप को, उस हिसाब से फिर आगे आप गार्डन शुरू करेंगे। यदि आप सब्जियां उगाना चाहते हैं, फ्रूट्स उगाना चाहते हैं या कि आप अच्छे रंग बिरंगे फूल भी उगाना चाहते हैं, तब भी धूप पहली ज़रूरत है। बिना धूप के कोई भी सब्जी होती नहीं है। तो यदि आपने धूप की दिशा चूज़ कर ली तो आप उस हिसाब से फिर अपने गमले जमा सकेंगे। तीसरी बात आ जाती है कि छत पे कहीं सीपेज ना हो जाए, तो इसका बहुत आसान उपाय है। मैंने तो देखिए स्टैंड बनवा रखे हैं और ये अभी ड्रम मैंने ऊपर कर दिए हैं। इससे पहले मेरी क्यारियाँ थीं, वो क्यारियाँ भी मैंने ईंट एक दो ईंट लगाकर छत से एक फुट ऊपर उठा के बनाई थी।
तो कहने का मतलब ये है कि जो भी चाहे आप ग्रो बैग रखें, बड़े कंटेनर रखें या क्यारियाँ बनाएं, छत से टच कुछ भी नहीं होना चाहिए। आप डिज़ाइन ही ऐसे करेंगे कि छत से कुछ भी टच ना हो। चौथी बात ये कि इतनी चौड़ी क्यारियाँ न रखें कि जिसमें आपका हाथ ही ना पहुँचे। हम निराई गुड़ाई करते हैं, खाद डालते हैं, बहुत सारे काम करते हैं और गार्डनिंग में पूरे साल का काम होता है, तो हम इजीली दोनों तरफ से, क्यारी के दोनों तरफ से घूम कर हम काम कर सकें, वो हमारे लिए बहुत आसान होगा। तो उसके लिए बहुत चौड़ी बहुत चौड़ी क्यारी ना बनाएं। अगर क्यारी बना रहे हैं तो कंटेनर बना रहे हैं तब ये समस्या नहीं आएगी। और पांचवी पांचवी बात जो है वो ये है कि इस तरह का एक फ्रेम बनाएं। कंस्ट्रक्शन के समय ही मैंने तो बनवा लिया था, और अगर तब नहीं बनवा पाए हैं तो ये बाद में भी बन सकता है। सच तो ये है कि लंबे समय तक अगर आप बागवानी करना चाहते हैं तो इस तरह की एक ट्रेलिस या ये जाल आपको बनवाना चाहिए, तो आपके लिए आसान हो जाता है। और बेल वर्गीय सारी सब्जियां इस जाल पर चढ़ जाती हैं और जब बेलें ऊपर जाल पर चढ़ती हैं तो उनकी फ्रूटिंग अच्छी होती है। ये देखिए आप, दूसरा पिलर है, एक उस बीम पे है, एक इस बीम पे है, और दो जाल मैंने बना रखे हैं जो मैंने एक साथ नहीं बनवाए, अलग-अलग बनवाए हैं। और लोहे का जो चौकोर पाइप आता है उसका फ्रेम है, बाकी बीच में हमने रस्सियाँ बना दी हैं, रस्सियों से बुन दिया है। ये तीसरा पिलर हम बाउंड्री के सहारे है। यदि आप नहीं बनवा पाए हैं मकान के कंस्ट्रक्शन के समय या आप परमानेंट नहीं बनवाना चाहते तो टेम्परेरी भी बनाया जा सकता है, जो मैं आगे वीडियो में आपको जाकर बताऊंगी। अब देखिए आप छत पर आप वेट तो आपने इंजीनियर से पता कर ही लिया और आपने नीचे से बिल्कुल क्यारी ऊपर उठा के बना दी और आपने जाल भी बना लिया। और यदि जाल नहीं बना पाए हैं, मान लीजिए कि आप परमानेंट जाल नहीं बना पाए हैं, तो किसी बाल्टी में या आपका कोई पुराना गमला हो उसमें आप एक पाइप डालकर और उस बाल्टी में रेत भर दें या रेत के साथ ईंट पत्थर भर दें या कि आप सीमेंट से गड़ा दें। देखिए कुछ इस तरह, ये एक टेम्परेरी इंतज़ाम है, आप इसे जुगाड़ कह सकते हैं। और ये भी काम करता है क्योंकि छत के दूसरे तरफ मेरी ऐसे, ये देखिए ये जुगाड़ से ही पूरा जाल बना है। मैं आपको पूरा जाल दिखाती हूँ। आप सेम की बेल चढ़ाएंगे तो भी जाल चाहिए, बेल वर्गीय सारी सब्जियों को कुदरू चढ़ाएंगे तो भी जाल चाहिए। ये देखिए यहाँ कोई हमने पिलर मजबूत नहीं लिया है। पहला आपको वो दिखाया था, दूसरा ये दो पिलर लिए, तीसरा एक पिलर है जो दीवाल से, तो सारा वेट जो है दीवाल वाले पिलर पे जाता है। देखिए आप, ये लोहे का है और ये इस तरह की जाली लगाना ज़रूरी नहीं है, ये तो ऑप्शनल है। मेरी रेनोवेट हुआ था घर, उसमें निकली थी इसलिए मैंने लगा दी। बाकी पिलर ज़रूरी है और आप चार बाल्टियों में लेकर पिलर लगा सकते हैं।
तो पांच बातें हो गई आपकी। अब छठवीं बात पर हम और चर्चा कर लेते हैं, और वो एक ऐसा स्टोर रूम, मैं अपना कबाड़ा भी दिखा देती हूँ आपको आज, हालांकि बहुत अस्त व्यस्त है अंदर, पर अगर आप लंबे समय तक बागवानी करना चाहते हैं तो आपको ग्रीन नेट उठा के रखना होगा, राख रखनी होगी, गोबर की खाद रखनी होगी, कुछ मिट्टी जो बरसात में ख़राब ना हो जाए, जो धूप में ख़राब ना हो जाए, एक बोरियों में मिट्टी खाद भर के सब रखना होता है। अगर इस तरह का स्टोर रूम नहीं है तो कम से कम एक टीन का शेड तो हो जहां आपका पूरा ये गार्डनिंग से संबंधित सब कुछ रखा हो। ये बहुत ज़रूरी है। इससे पहले मेरा जब ये स्टोर नहीं था तो मैं बहुत परेशान हो जाती थी, इसलिए मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ कि यदि आप ढंग से गार्डनिंग करना चाहते हैं तो एक ऐसा स्पेस ज़रूर हो कि जहाँ आप गार्डनिंग के टूल, गार्डनिंग से संबंधित बहुत सामान लगता है गार्डनिंग में, और अगर वो खुले में पड़ा रहता है तो बरसात में पूरा गीला होता है और ख़राब हो जाता है। और अगला नंबर जो है, अगली बात जो है वो है नल का इंतज़ाम, पानी का इंतज़ाम। ये हमारे पानी की टंकियां हैं और ये छत के बीचों बीच हैं, तो हमने इसमें पाइप लगा रखा है। अगर आप चार पांच गमले से कर रहे हैं, छोटे स्तर पे कर रहे हैं, तब तो आप बाल्टी मग्गे से डाल सकते हैं, पर जितना बड़ा मैंने किया है इसमें तो एक पानी का स्रोत चाहिए। छत बड़ी है तो आपके पानी के स्रोत दो भी हो सकते हैं। बीच में जो मेरा पानी का स्रोत है तो हमको पाइप से चारों तरफ का बगीचा एक जैसा पड़ता है और हम उसमें थकते नहीं हैं और हमें बहुत लंबा पाइप नहीं लेना पड़ता। अगली बात और मैं बताती हूँ कि आपके पास छत के एक कोने में ऐसी जगह होना चाहिए जो छत पर आते ही फ्रंट में ना पड़ती हो, जो आपका बैक वाला पोर्शन हो, जहाँ आप इस तरह की आपका कबाड़ा, यानी कि आपने कहीं पौध डाली है या कोई गमला आपका डैमेज हो गया है, या जैसे मैंने पैकेट में ये पौध लगा के रखी है, आपकी जहाँ नर्सरी भी हो और जहाँ आपके कुछ गमले कई बार बेरौनक हो जाते हैं, हम उनकी कटिंग कर देते हैं तो वो सामने अच्छे नहीं लगते, तो उन्हें कटिंग करके हम पीछे रख देते हैं। या देखिए जैसे इस तरह ये, ये पीले पड़ गए हैं, पता है हमने ट्रिमिंग की है, बरसात में रख दिया है और ये महीने दो महीने में, तीन महीने में ये फिर से गमला हरा भरा हो जाएगा। तो तब तक के लिए एक कोना ऐसा हो जहां आप अपनी नर्सरी रख सकें और आपके टूटे फूटे कटिंग किए हुए गमले या जिन्हें आप आपके पास ज़्यादा अतिरिक्त हैं वो आप रख सकें।
इसके अलावा कुछ बातें ये और हैं कि शुरुआत में बहुत पैसा न लगाएं, कम पौधों से, आसान पौधों से गार्डनिंग शुरू करें। पहले थोड़ी-थोड़ी गार्डनिंग सीखें, उसके बाद आप बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करें। और अगर कहीं आप असफल होते हैं तो हताश होकर गार्डनिंग बंद न करें। गार्डनिंग के साथ सफलता असफलता दोनों ही मिलती हैं। तो उम्मीद है अब आप कर सकेंगे गार्डनिंग और ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।